Hello everyone, welcome to agriculture Adda247। Agriculture Adda247 के ऑफिशियल यूट्यूब चैनल पर मैं Heena Naithani आप सभी स्टूडेंट्स का बहुत बहुत स्वागत करती हूँ। बच्चों, आज हम लोग पढ़ेंगे गोट की ब्रीड्स के बारे में। इससे पहले आप लोगों ने प्लेलिस्ट में देखा होगा, हम लोगों ने पहले टर्मिनोलॉजी कवर करी थी animal husbandry की, फिर उसके बाद हम लोगों ने पढ़ा था काउ की ब्रीड्स के बारे में, मिल्च ब्रीड्स के बारे में, फिर उसके बाद हम लोगों ने बफेलो की ब्रीड्स के बारे में कवर किया था। और बच्चों आज हम लोग पढ़ेंगे गोट ब्रीड्स के बारे में। तो बहुत सारी ब्रीड्स ऑलरेडी हम लोग पढ़ चुके हैं, लेकिन बेटा इससे पहले आप लोगों को एक क्वेश्चन का आंसर देना है जो कि आप कमेंट सेक्शन में दोगे कि कौन सी ऐसी ब्रीड है जिसको वाइल्ड बफेलो बोला जाता है या वाइल्ड ब्रीड बोला जाता है और उसका नेचर कैसा होता है, ये आपको मुझे कमेंट सेक्शन में बताना है, ठीक है। तो चलिए बच्चों आज की हमारी क्लास स्टार्ट करते हैं। लेकिन इससे पहले आप सारे बच्चों को क्या करना है बेटा, तो आप सारे बच्चों को agriculture Adda247 के चैनल को सब्सक्राइब करना है ताकि आपको ऐसे ही अपने सब्जेक्ट से रिलेटेड बहुत प्यारी प्यारी वीडियोस मिल सके, जिससे आप अपने कॉन्सेप्ट को क्लियर कर सको, राइट। और इसी के साथ साथ आपको adda247 के मोबाइल एप्लीकेशन को भी डाउनलोड करना है बच्चों, क्योंकि जब हम तैयारी करते हैं तो IBPS AFO का एग्ज़ाम हो गया, नाबार्ड हो गया, स्टेट के एग्ज़ाम हो गए, इन सभी में हमारे कुछ क्वेश्चंस भी आते हैं, है ना। क्वांट्स, रीजनिंग, इंग्लिश, ये तो कॉमन है, ठीक है। तो बच्चों इस ऐप से आप उसकी प्रैक्टिस कर सकते हो। adda247 के मोबाइल ऐप को डाउनलोड करोगे, इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन में आपको ऐप का लिंक मिल जाएगा, उसको आप जैसे ही क्लिक करोगे ऐप आपके पास आ जाएगा। इंस्टॉल करना है और जैसे ही आपके पास ऐप आएगा कैटेगरी में जाकर के उसको एग्रीकल्चर चूज करोगे, क्योंकि आप एग्रीकल्चर के स्टूडेंट हो, है ना। और जैसे ही आप उसे इंस्टॉल करोगे बेटा, तो उसके बाद आपके पास पूरा ये आइकन ओपन होगा जिसमें आपको डेली क्विज पर जाना है। इसमें आपको क्वांट्स, रीजनिंग, इंग्लिश की क्विज मिलेंगी, हिंदी में भी और इंग्लिश में भी। और सब्जेक्ट वाइज के लिए जो सब्जेक्ट है, मुझे प्लांट पैथोलॉजी के क्वेश्चन करने हैं, मुझे animal husbandry के क्वेश्चन करने हैं, मुझे animal, sorry not animal husbandry, animal husbandry तो हो गया, या फिर मुझे हॉर्टिकल्चर के, एग्रोनॉमी के क्वेश्चन करने हैं, प्लांट ब्रीडिंग के क्वेश्चन करने हैं, तो ये मैं कहाँ से कर सकता हूँ, सब्जेक्ट वाइज क्विज से कर सकता हूँ। तो बेटा हो गई ना आपकी प्रैक्टिस, इसलिए आपको ऐप को ज़रूर से इंस्टॉल कर लेना है, ठीक है। तो इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन में आपको लिंक मिलेगा। चलो बच्चों अब आगे चलते हैं बेटा, नेक्स्ट पर चलते हैं। इसके बाद आज हम लोग पढ़ेंगे बेटा गोट की ब्रीड्स के बारे में। अब गोट्स को हम किस किस के लिए यूज़ करते हैं पहले ये जान लेते हैं। तो इससे पहले बच्चों हम लोगों ने काउ ब्रीड्स के बारे में पढ़ा था कि भाई जो आपकी काउ ब्रीड्स हैं तो काउ ब्रीड्स को किसके लिए यूज़ करा जाता है। काउस में कुछ हमारी मिल्च पर्पस ब्रीड होती हैं, कुछ हमारी ड्रॉट ब्रीड्स होती हैं। तो भाई किसी को हम फील्ड पर्पस के लिए यूज़ करते हैं, जैसे प्लॉइंग के लिए, इसमें जो काउ के मेल होते हैं, ठीक है, बुलक्स, उनको।
और जो फीमेल काउज होती हैं उनको मिल्क प्रोडक्शन के लिए यूज़ करते हैं। ऐसे ही हम लोगों ने बफेलोज के बारे में भी पढ़ा था कि भाई उनको हैवी लोड ट्रांसपोर्टेशन वगैरह के लिए यूज़ करा जाता है, कार्टिंग बोलते हैं ना, ठीक है, उसके लिए यूज़ करा जाता है। और उसी के साथ साथ मिल्क प्रोडक्शन, क्योंकि इंडिया में सबसे ज़्यादा मिल्क प्रोडक्शन बफेलोज ही करती हैं। लास्ट वीडियो में मैंने ये चीज़ आप लोग को बताई भी थी, ऑलमोस्ट फिफ्टी परसेंट तक, ठीक है। तो पूरा जितना मिल्क प्रोडक्शन होता है, क्योंकि आपको पता है कि इंडिया फर्स्ट नंबर पे है मिल्क प्रोडक्शन पे, तो ऐसे ही इंडिया में सबसे ज़्यादा जो मिल्क प्रोडक्शन करती है वो बफेलोज हैं। अब बच्चों अब आते हैं हम गोट्स पर। तो बेटा गोट्स की जब हम बात करते हैं तो गोट्स हमारी कुछ ऐसी ब्रीड्स होती हैं बेटा, या गोट्स हमारे ऐसे एनिमल्स होते हैं जिनको हम मिल्क प्रोडक्शन के लिए यूज़ करते हैं, लेकिन मेजरली इनको यूज़ करा जाता है बेटा मीट प्रोडक्शन के लिए और वुल प्रोडक्शन के लिए। तो तीन पर्पस के लिए हम इनको यूज़ करते हैं। अब देखो जैसे काउ और बफेलोज में मिल्क प्रोडक्शन जो था वो मेजर था, इनमें मीट प्रोडक्शन और वुल प्रोडक्शन ये ज़्यादा मेजर रहता है, ठीक है। मिल्क प्रोडक्शन है बट इतना ज़्यादा नहीं होता, ठीक है, मिल्क प्रोडक्शन थोड़ा सा कम होता है, तो इसलिए यहाँ पर हम मिल्क प्रोडक्शन से ज़्यादा ध्यान देते हैं मीट प्रोडक्शन में, या फिर हम इसमें ज़्यादा ध्यान देते हैं वुल प्रोडक्शन में, ठीक है। तो बच्चा लोग चलिए जल्दी से अब हम गोट के बारे में स्टार्ट करेंगे पढ़ना। तो बच्चा लोग गोट के बारे में जब हम लोग पढ़ते हैं ना, तो यहाँ पर आप देखो कितनी प्यारी सी गोट लग रही है, है ना। बहुत सारी गोट की ब्रीड्स के बारे में पढ़ेंगे, लेकिन बच्चों सबसे पहले जब हम गोट ब्रीड्स के बारे में पढ़ते हैं तो गोट हमारी ऐसी ब्रीड्स होती हैं बेटा जिनको हम मीट प्रोडक्शन के लिए यूज़ करते हैं, ठीक है। और इनका जो क्लासिफिकेशन होता है बेटा वो अलग अलग पर्पज से करा जाता है, यानी कि on the basis of region करा जाता है। अब देखो बेटा जैसे हमने गोट का, जैसे आपने काउ का देखा कि काउ का हमने मिल्क प्रोडक्शन के लिए किया था, ड्रॉट पर्पस के बेसिस पे क्लासिफिकेशन किया था, इंडिजिनस एग्जॉटिक इस बेसिस पे किया था कि भाई वो किस आ, आ, कौन से एग्जॉटिक हैं या फिर इंडिजिनस है इस बेसिस पे। तो यहाँ पर हम गोट्स का जो क्लासिफिकेशन करते हैं बेटा on the basis of region, सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट जो है on the basis of region की वो कौन से रीजन की ब्रीड्स हैं, इसके बेसिस पे सबसे पहले हम मेजरली गोट्स को क्लासीफाई करते हैं, ठीक है बच्चों। अब देखो यहाँ पर हमारी जो ब्रीड्स हैं उनको हम रीजन वाइज आइडेंटिफाई कर सकते हैं। जैसे हमारी हिमालयन ब्रीड्स हैं, ठीक है, हिमालयन ब्रीड्स के अलावा हमारी सेंट्रल रीजन ब्रीड्स होती हैं और इसके अलावा बेटा हमारी कुछ सदर्न रीजन ब्रीड्स होती हैं, ठीक है। और इसमें ये जितनी भी ब्रीड्स हैं ये हमारी इंडिजिनस ब्रीड्स होती हैं। तो बच्चा लोग यहाँ पर आप एक बात जान लो कि यहाँ पर हम ब्रीड्स को जो क्लासीफाई करते हैं, गोट की ब्रीड्स को मेजरली वो on the basis of region करते हैं, यानी कि उनकी जगह के आधार पर, यानी कि जिस जगह पे वो रहती हैं उसके बेसिस पे बच्चों हम उसका क्लासिफिकेशन करते हैं बेटा, ठीक है। अब देखो यहाँ पर सबसे पहले आप ये बात जान लो, इनको बेटा जब हम क्लासिफाई करते हैं ना तो जैसे हिमालय, इनको आप देख के आइडेंटिफाई कर सकते हो।
देख के मैम कैसे आइडेंटिफाई करेंगे, तो बहुत आसान है। देख के हम कैसे आइडेंटिफाई करेंगे, देखो पहाड़ों में बहुत ज़्यादा ठंडा होता है तो वहाँ पर कपड़े ज़्यादा पहनने की ज़रूरत पड़ती है। प्लेन्स में, प्लेन एरिया में क्या होता है, गर्मी ज़्यादा होती है तो एक टी शर्ट में भी काम चल जाता है, ऐसा होता है ना। तो ऐसा ही यहाँ पर गोट ब्रीड्स के साथ में भी होता है बेटा। पहाड़ों में जो गोट ब्रीड्स होती हैं बेसिकली उन ब्रीड्स में क्या होता है बच्चा, उन ब्रीड्स में आपके हेयर्स ज़्यादा होते हैं तो उनको वुल प्रोडक्शन के लिए यूज़ करा जाता है ज़्यादातर, ठीक है। तो इनको बेटा इनकी बॉडी में हेयर्स काफ़ी अच्छे होते हैं तो इनको आप अलग से आइडेंटिफाई कर सकते हो। लेकिन जो plain region, southern region, central region की ब्रीड्स होती हैं बच्चा, तो इनमें बेसिकली क्या होता है, प्लेन्स में तो ज़्यादा ठंडा होता नहीं है तो इन ब्रीड्स में, इन ब्रीड्स में बहुत ज़्यादा हेयर्स नहीं मिलते हैं, इनको बेसिकली मिल्क प्रोडक्शन के लिए यूज़ करते हैं, ठीक है बेटा। तो जो ऐसा नहीं है कि हिमालयन रीजन वाली कोई भी ब्रीड मिल्क प्रोडक्शन नहीं करती, करती है, लेकिन मेजरली उनको वुल के लिए ज़्यादा यूज़ करा जाता है। अब मुझे एक बात बताओ, जब आप कपड़े खरीदने जाते हो, ठीक है, स्पेशली वार्म क्लॉथ्स, तो जब आप वार्म क्लॉथ्स लेने जाते हो सबसे पहले क्या कहते हो, मुझे तो पश्मीना का शॉल चाहिए, बोलते हो ना, कश्मीर बोलते हो, क्योंकि उसकी क्वालिटी बहुत अच्छी होती है, इसीलिए आप बोलते हो कि हमें शॉल तो चाहिए बस पश्मीना का या फिर याक शॉल चाहिए। तो ऐसा पहाड़ों में जाके स्पेशली ये चीज़ें क्यों खरीदते हो, क्योंकि वहाँ पर हिमाचल प्रदेश हो गया, उत्तराखंड हो गया, ठीक है, जम्मू कश्मीर हो गया, क्योंकि बेटा ये कूलर रीजन्स होते हैं और यहाँ पर जो ब्रीड्स मिलती हैं उनका वुल जो है बहुत ही अच्छा होता है, वो सर्दियों के टाइम पे बहुत अच्छा काम करता है ना, ठंड को, ठंड से हमें बचाने का काम भी करता है। तो बेटा इस तरीके से हम इन ब्रीड्स को क्लासिफाई करते हैं और इनको आइडेंटिफाई कर सकते हैं। तो जैसे जिनमें हेयर्स वगैरह ज़्यादा हैं तो उनको आप आइडेंटिफाई कर लो कौन सी गोट है ये, ये हिमालयन रीजन की गोट है। लेकिन अगर हम देखेंगे कि भाई ये ब्रीड्स जो है इनकी बॉडी में हेयर्स कम है तो उनको हम क्या बोलेंगे, इनको हम बोलते हैं कि ये कौन सी है, प्लेन रीजन की ब्रीड है, ठीक है बेटा। तो यहाँ से I think ये चीज़ आपको क्लियर हो गई होगी। अब आगे चलते हैं बच्चा लोग, अब हम लोग चलते हैं इसके अलावा नेक्स्ट जो हमारी ब्रीड होती है बेटा एक्सॉटिक ब्रीड में भी हम इनको क्लासीफाई करते हैं, जैसे कि आपकी टॉगनबर्ग हो गई, टॉगनबर्ग के अलावा सेनन हो गई, सेनन के इसके अलावा हमारी और भी ब्रीड्स होती हैं जैसे अल्पाइन हो गई, इसके अलावा अल, ये एंग्लो नूबियन हो गई और अंगोरा हो गई। तो ये कुछ ब्रीड्स हैं बेटा जो हमारी एक्सॉटिक ब्रीड्स हैं, ठीक है। इनके बेसिस पे भी हम गोट्स का क्लासिफिकेशन करते हैं। तो मैंने आपको इंडिजिनस के बेसिस पे तो बता दिया कि भाई जो हमारी इंडिया की ही ब्रीड है इंडिजिनस के बेसिस पे उनको हम कैसे क्लासिफाई करते हैं। तो भाई हिमालयन रीजन की ब्रीड्स अलग हैं, उनमें हेयर्स ज़्यादा होते हैं, प्लेन रीजन की ब्रीड्स अलग हैं, central region, northern region, southern region, ये वाली ब्रीड्स हमारी अलग होती हैं और हम उनको अलग अलग तरीके से क्लासिफाई भी कर लेते हैं। लेकिन जो हमारी एग्जॉटिक ब्रीड्स होती हैं उनको, ये एग्जॉटिक ब्रीड्स में हम जो इनका क्लासिफिकेशन करते हैं तो इसमें टॉगनबर्ग है, इसमें सेनन है, इसमें अल्पाइन है, इसमें इसमें एंग्लो न्यूबियंस है और इसमें कौन सी है, अंगोरा ब्रीड है। अब बेटा मोस्ट इंपॉर्टेंट जो आपके एग्जाम में भी पूछा जाता है क्वेश्चन, वो क्या है पुअर मैन्स काउ। अब देखो बेटा काउ मिल्क प्रोडक्शन करती है, ठीक है, बहुत ज़्यादा मिल्क प्रोडक्शन करती है, बहुत अच्छा मिल्क प्रोडक्शन करती है, 1500, 5000 इस तरीके से केजी में मिल्क प्रोडक्शन करती है ना काउस, बहुत सारी काउस करती हैं। तो बेटा यहाँ पर भी आपकी जो गोट्स हैं ये बहुत ज़्यादा तो नहीं, वन के जी, वन एंड हाफ के जी, टू के जी इतना मिल्क प्रोडक्शन ही करती हैं। तो इसलिए इन्हें क्या बोला जाता है बेटा, इसलिए इनको बोला जाता है पुअर मैन्स काउ। क्या बोला जाता है बेटा, पुअर मैन्स काउ बोला जाता है। तो आपसे ये क्वेश्चन एग्जाम में पूछा जा सकता है, which breeds are known as poor man's cow. तो बेटा पुअर मैन्स काउ हम किसको बोलते हैं, पुअर मैन्स काउ हम बोलते हैं बच्चों गोट्स को। ये बात आपको ध्यान रखनी है क्योंकि ये क्वेश्चन एग्जाम में पूछा जाता है, ठीक है मेरे बच्चों। चलिए अब आगे चलते हैं बेटा। नेक्स्ट अब हम लोग बात करेंगे अगला, अगला हमारे पास क्या है, हिमालयन ब्रीड्स। अब भाई हिमालयन ब्रीड्स में क्या स्पेसिफिक फीचर है, थोड़ा सा इनके बारे में भी जान लेते हैं। तो बेटा हिमालयन ब्रीड्स जो होती हैं ये थोड़ी सी हार्ड ब्रीड होती हैं और इनकी बॉडी में हेयर्स वगैरह थोड़े से ज़्यादा होते हैं, ठीक है। तो हार्ड होती हैं मतलब अब देखो कोई बहुत ठंडी जगह पे रह रहा है तो ठंडी जगह पे रहने के लिए उसका उतना अच्छा रेजिस्टेंस भी तो होना चाहिए, उसकी बॉडी में उतनी मतलब उतनी एनर्जी भी तो होनी चाहिए कि वो बिल्कुल कूलर रीजन में रह सके। प्लेन रीजन में रहने के लिए वो गर्मी को टॉलरेट करे और कूलर रीजन में रहने के लिए वो विंटर्स को टॉलरेट करे, ऐसा तो होना चाहिए ब्रीड में। तो ये वाली ब्रीड जो होती हैं बेटा ये थोड़ी सी स्ट्रॉन्ग होती हैं और इनकी बॉडी में वाइट कलर के हेयर्स या फिर इनकी बॉडी में हेयर्स अच्छे मिलते हैं। अब बेटा यहाँ पर जैसे जो ब्रीड्स हमारी मिलती हैं, जैसे गद्दी है, ठीक है, गद्दी हो गया, जम्बा हो गया, कश्मीरी हो गया, ठीक है, तो ये ब्रीड्स यहाँ पर मिलती हैं और इन ब्रीड्स के जो नेम्स होते हैं, ठीक है, इन ब्रीड्स के जो नाम होते हैं बेटा वो रीजन वाइज होते हैं। अब देखो जैसे फॉर एग्जांपल हमारे घर पे नाम होते हैं, जैसे कोई किसी मंथ में होता है तो उसका नाम जैसे हिंदी महीने में हम बोलते हैं ना, हिंदी आ, हिंदी महीने के अकॉर्डिंग भी हम घर पे कई बार नाम रख लेते हैं। जैसे जो सावन के महीने हो गया उसका नाम श्रावणी रख दिया, ठीक है, अश्विन के महीने होगा उसका नाम अश्विनी रख दिया, है ना, ऐसे करके नाम रखते हैं कि इस मंथ में हुआ तो उसका नाम उसी हिसाब से रख देते हैं। तो ऐसा ही यहाँ पर इन ब्रीड्स के साथ में भी होता है कि जो जिस रीजन की ब्रीड है उसका नाम वैसे ही रखा जाता है। जैसे कश्मीर की ब्रीड है तो उसका नाम कश्मीरी रख दिया, ठीक है। जैसे अब जैसे आप प्रोडक्ट्स के भी तो रखते हो, जैसे मिर्ची जो कश्मीर में होती है उसका नाम कश्मीरी मिर्ची रख देते हो, है ना। चलो ऐसी गद्दी ब्रीड है, गद्दी ब्रीड है, कश्मीरी है, जम्बा है, ठीक है। तो इनके जो नाम है बेटा इनके रीज़न के अकॉर्डिंग भी होते हैं कि जिस रीज़न में ये ब्रीड मिलती है उसके अकॉर्डिंग इनकी नेमिंग करी जाती है, ठीक है। तो जैसी लोकेलिटी में इनकी रेयरिंग करी जाती है वैसे ही रखा जाता है। दूसरा बेटा इनके जो मेल्स होते हैं यानी कि जो आपके बक्स होते हैं बेसिकली इनके मेल बक्स को यूज़ करा जाता है ट्रांसपोर्टेशन के लिए, स्पेशली जैसे आपके मिलिट्री वाले हो गए, ठीक है। तो बेसिकली ये आपके ऐसे एरियाज़ में जैसे सियाचिन बॉर्डर हो गया, ठीक है, मतलब हिमालयन रीजन हो गए, अपर हिमालयन रीजन, हमारे मिलिट्री वाले वहाँ पर रहते हैं ना, तभी तो कहते हैं कि वो हमारे लिए इतना सेक्रीफाइस करते हैं ना। तो बेटा बेसिकली ये आपके बिल्कुल हार्ड कंडीशंस में रहते हैं, तो वहाँ पर उन हार्ड कंडीशन में आपके गोट्स जो हैं हिमालयन गोट्स, ये इजीली जा सकती हैं, क्योंकि इनकी बॉडी में इसीलिए बहुत सारे हेयर्स भी होते हैं ताकि ये उस पर्टिकुलर क्लाइमेट के अकॉर्डिंग सर्वाइव कर पाए। तो यहाँ पर जो कैस्ट्रेटेड मेल होते हैं बच्चों, ये इजीली वहाँ पर ट्रांसपोर्टेशन में हेल्प करते हैं हिली ट्रैक्स में, ठीक है। ये बहुत इंपॉर्टेंट फीचर है। तो भाई फीमेल यहाँ पर क्या करती है, फीमेल यहाँ पर मिल्क प्रोडक्शन वगैरह में हेल्प करती है और साथ ही साथ वूल प्रोडक्शन में भी हेल्प करती है, और मेल्स यहाँ पर कैस्ट्रेशन में हेल्प करते हैं। अब बेटा हिमालयन ब्रीड्स में बात कर लेते हैं, तो हिमालयन ब्रीड्स में कौन कौन सी ब्रीड्स आती हैं, फीचर्स तो हमने इनके पढ़ लिए, हार्ड होती हैं, कैसी होती हैं। अब हिमालयन ब्रीड्स पे आते हैं बेटा, तो हिमालयन ब्रीड्स आर बेसिकली जैसे आपकी पश्मीना हो गई, छेगू हो गई, गद्दी हो गई, तो ये जो ब्रीड्स हैं बच्चा ये हमारी हिमालयन ब्रीड्स हैं, ठीक है बच्चों। देखो ध्यान से बिल्कुल देखना बेटा, बहुत इंपॉर्टेंट क्लास है ये, ठीक है। तो बिल्कुल ध्यान से देखना, यहाँ से क्वेश्चन जरूर आता है, चाहे कॉम्पिटिटिव एग्जाम देख लो, चाहे आप अपने कॉलेज के एग्जाम में देख लो, ठीक है। तो बेटा देखो यहाँ पर सबसे पहले हम पश्मीना ब्रीड के बारे में देखते हैं। तो पश्मीना, छेगू एंड गद्दी, ये जो ब्रीड्स हैं बेटा ये हमारी बेसिकली हिमालयन रीजन की ब्रीड्स है। तो एक एक नंबर का क्वेश्चन आता है यहाँ पर आपके पास, हिमालयन रीजन की ब्रीड्स कौन सी है। तो पश्मीना ब्रीड आप यहाँ पर देख सकते हो, कितना सारा वुल इसकी स्किन से ये आदमी निकाल रहा है, देख रहे हो। तो ये पश्मीना ब्रीड है बेटा। अब पश्मीना ब्रीड के इंपॉर्टेंट फीचर्स के बारे में कुछ हम जान लेते हैं। तो बेटा ये छोटी छोटी ब्रीड्स होती हैं बेसिकली और बहुत ही प्यारी सी एनिमल्स होती हैं, ठीक है। अब ये लेह लद्दाख, लाहौल स्पीति इस वाले रीजन्स में ये ज़्यादा मिलती हैं, ठीक है, थोड़ी सी एक्टिव होती हैं बच्चों। और इसी के साथ साथ बेटा ये बहुत ही सॉफ्ट क्वालिटी का फैब्रिक भी प्रोड्यूस करती हैं। इनका जो फैब्रिक होता है बेटा बहुत ही सॉफ्ट होता है, वार्म होता है और बहुत ही अच्छी क्वालिटी का फैब्रिक इनका होता है। इसीलिए आप बोलते हो कि हमें शॉल चाहिए तो पश्मीना ही चाहिए। क्यों बोलते हो? इसीलिए क्योंकि जो इसकी बॉडी से जो वूल निकलता है बेटा बहुत सॉफ्ट होता है, बहुत ही अच्छी क्वालिटी का होता है। और उसकी जो लाइक अगर मैं बोलूँ कि उसकी क्वालिटी की हम बात करें तो बेस्ट क्वालिटी रहती है, ठीक है, और वार्म भी होता है। तो मतलब अगर होलसेल हम बोले बेटा तो ये हिली रीजन्स के लिए ये ब्रीड बेस्ट होती है, पश्मीना ब्रीड। तो ध्यान रखना, इसका ओरिजिन प्लेस है बेटा लाहौल स्पीति, इसके अलावा आपका लेह लद्दाख, हिमालयन रीजन। ये थोड़ी सी बहुत प्यारी सी दिखती हैं, ठीक है, और क्विक मूवमेंट्स मतलब थोड़ी सी एक्टिव होती हैं, सॉफ्ट वूल प्रोड्यूस करती हैं और साथ ही साथ में इनका जो फैब्रिक होता है वो बेस्ट क्वालिटी का होता है, ठीक है। चलिए बेटा आगे चलते हैं नेक्स्ट ब्रीड पे, छेगू। छेगू ब्रीड आप यहाँ पर देख सकते हो बेटा, ये भी बहुत प्यारी ब्रीड होती है, बहुत क्यूट ब्रीड होती है। ये भी बेसिकली आपके हिमालयन रीजन में मिलने वाली ब्रीड है, ठीक है। तो ये भी बेटा आपकी यक्सार, कश्मीर, ये पूरा जो रीजन है यहाँ पर ये ब्रीड देखने को मिलती है, ठीक है। लाहौल स्पीति, यक्सार, कश्मीर, यहाँ पर ये ब्रीड देखने को मिलती है। और इससे जो इससे जो बेसिकली आपका वूल निकलता है बेटा, इससे भी पश्मीना वूल निकलता है। लेकिन सबसे ज़्यादा अमाउंट में पश्मीना वूल जो निकलता है बेटा वो पश्मीना ब्रीड से निकलता है। इससे पश्मीना के कंपैरिजन में थोड़ा सा कम वूल निकलता है, ठीक है।
इसके अलावा उसको तो बस वुल प्रोडक्शन के लिए यूज़ करते हैं, इस ब्रीड को बेटा मीट प्रोडक्शन के लिए भी यूज़ करेंगे। इसका जो मीट होता है वो भी बहुत अच्छी क्वालिटी का होता है, अच्छा मीट इससे ऑब्टेन करा जाता है। साथ ही साथ बेटा इनको थोड़ा थोड़ा मिल्क प्रोडक्शन के लिए भी यूज़ करा जाता है। तो बेसिकली we can say कि इसको ये स्मॉल क्वांटिटी में मिल्क का प्रोडक्शन भी करती है, ठीक है। तो बच्चों आपको क्या याद रखना है इसमें, छेगू ब्रीड जो है ये हिमालयन ब्रीड है, गोट की ब्रीड है, ये आपके लाहौल स्पीति के रीजन में मिलती है और इससे पश्मीना वुल निकाला जाता है। मीट प्रोडक्शन और मिल्क प्रोडक्शन के लिए भी इसको यूज़ करा जाता है, ठीक है। चलिए आगे चलते हैं बेटा, नेक्स्ट, ये हमारी नेक्स्ट ब्रीड है, ठीक है। आप इसका चेहरा देख के इसको पहचान सकते हो, कौन सी ब्रीड हो सकती है, हिमालयन ब्रीड है बिल्कुल भाई। तो बेटा ये हमारी गद्दी ब्रीड है और ये गद्दी ब्रीड को व्हाइट हिमालयन गोट भी बोला जाता है। ये क्वेश्चन एक बार आपके आईबीपीएस के एग्जाम में पूछा जा चुका है, ठीक है। तो गद्दी ब्रीड जो है बेटा इसको भी, ये बेसिकली हमारी व्हाइट हिमालयन गोट भी इसको बोला जाता है और इस ब्रीड का जो ओरिजिन है बच्चों ये भी आपका हिमालयन रीजन है, जैसे आपका उत्तराखंड हो गया, ठीक है, उत्तराखंड में ये ब्रीड सबसे ज़्यादा मिलती है। इसके अलावा हिमाचल हो गया और आपके जम्मू कश्मीर वगैरह में भी ये ब्रीड देखने को मिलती हैं, ठीक है। तो आप इसको पहचान सकते हो बेटा। ये बेसिकली आपके टेम्परेट रीजन में ज़्यादा रहना पसंद करती हैं, तो ये हायर एल्टीट्यूड में या वेस्टर्न टेम्परेट हिमालयाज में ज़्यादा ये ब्रीड देखने को मिलती हैं। अब बच्चा आप इसके बॉडी देख सकते हो, इसकी बॉडी में आपको दिखाई दे रहा होगा कि ये वाइट कलर ज़्यादा है, वाइट कलर का वूल जो है काफ़ी ज़्यादा है, ठीक है। तो बेटा ये बेसिकली क्या है, आपको इसको देखते ही लग रहा होगा कि इस ब्रीड को हम किसके लिए यूज़ करेंगे, ओनली ऑन इस ब्रीड को हम वुल प्रोडक्शन के लिए ही यूज़ करते हैं, ठीक है बेटा। चलिए अब आगे चलते हैं नेक्स्ट ब्रीड पर। अब आइए हमारी next breed central region breeds. अब बेटा देखिए सेंट्रल रीजन में हिमालयन रीजन की ब्रीड्स की हमने बात कर ली, तो हिमालयन रीजन में बेसिकली जो हमारी ब्रीड मिलती है बच्चों कौन कौन सी ब्रीड्स हैं, तो हिमालयन रीजन में हमारी छेगू, पश्मीना और गद्दी, ये तीनों ब्रीड्स देखने को मिलती हैं। अब हम चलेंगे सेंट्रल रीजन में। सेंट्रल रीजन में बेटा बरारी और काठियावाड़ी, ये हमारी मेन ब्रीड्स हैं जो सेंट्रल रीजन में देखने को मिलती हैं, ठीक है। तो सेंट्रल रीजन कौन कौन सा सेंट्रल रीजन, यानी कि आपका मध्य प्रदेश हो गया, राजस्थान हो गया, गुजरात हो गया, महाराष्ट्र हो गया। महाराष्ट्र का जो अपर पार्ट है वो सेंट्रल रीजन में आता है, ठीक है। तो ये स्टेट्स जो है बेटा ये इसके लिए ओरिजिन प्लेस है, इन स्टेट्स में ये ब्रीड देखने को मिलती है। अब बेटा इस ब्रीड को, अब देखो सेंट्रल रीजन है यानी कि प्लेन रीजन है। अब प्लेन रीजन इसका मतलब अब इसकी बॉडी में तो हेयर्स एज सच होंगे नहीं, जैसे कि हम वूल प्रोडक्शन के लिए इससे पहली ब्रीड को यूज़ करते थे। तो बेटा यहाँ पर बेसिकली इन ब्रीड्स को मिल्क प्रोडक्शन के लिए यूज़ करा जाता है। किसके लिए यूज़ करेंगे बच्चों, काठियावाड़ी है, बरारी है, इसको आप किसके लिए यूज़ करोगे, इसको आप बेटा मिल्क प्रोडक्शन के लिए यूज़ करेंगे। तो ये ब्रीड्स हमारी बेस्ट होती है मिल्क प्रोडक्शन के लिए।
अब बेरारी की बात करते हैं बेटा, तो बेरारी जो ब्रीड है ये कहाँ पर देखने को मिलती है? महाराष्ट्र में, ज़्यादातर महाराष्ट्र में, निनार डिस्ट्रिक्ट है एमपी में, वहाँ पर ज़्यादातर ये ब्रीड देखने को मिलती है। तो बेटा इस ब्रीड का अगर हम फीचर्स की बात करें तो ये ब्रीड थोड़ी सी टॉल होती है और इनका जो कलर होता है वो डार्क होता है। ये इनका बॉडी का फीचर है। बच्चा बॉडी के फीचर बिल्कुल याद करने हैं, अगर आप बॉडी के फीचर याद नहीं करोगे ना, इनके बॉडी के फीचर पूछे जाते हैं। जैसे मैंने भदावरी में बताया था कि भाई कैसा कलर होता है, कॉपर कलर होता है, सूरती में ग्रे कलर होता है, ठीक है, और हॉर्न्स कैसे होते हैं, तो ऐसे इनके भी पूछे जाते हैं बच्चा, तो बिल्कुल ध्यान से सुनिएगा। ये टॉल होती हैं, डार्क कलर की होती हैं और ये आपके बेसिकली नागपुर और महाराष्ट्र, एमपी, महाराष्ट्र और एमपी वाले रीजन में मिलती हैं। अब इसमें बेटा जो बेसिकली डो होता है, तो डो का जो ऑलमोस्ट जो यील्ड होता है, ठीक है, डो का जो यील्ड होता है मिल्क, मिल्क प्रोडक्शन का 0.6 केजी होता है, ठीक है। पर डे में कितना करती है, 0.6 केजी का प्रोडक्शन देती है, जो कि बहुत ही अच्छा है। तो आप इसको देख सकते हो बेटा, ये आपकी गोट है बेरारी। इसके हॉर्न्स आप देख सकते हो कितने स्ट्रॉन्ग है, देख रहे हो, इतने स्ट्रॉन्ग हॉर्न्स होते हैं, बिल्कुल बैकवर्ड मूव करते हैं, पीछे की तरफ मूव करते हैं। आप इसको फीचर्स देख करके देख सकते हो। नेक्स्ट चलते हैं बेटा काठियावाड़ी ब्रीड। तो ये आप यहाँ पर काठियावाड़ी ब्रीड्स को देख सकते हो बेटा। काठियावाड़ी ब्रीड यानी कि गुजरात रीजन, देखते ही पता चल रहा होगा। तो बेटा गुजरात रीजन की जो ये ब्रीड है ये नदन गुजरात और राजस्थान में ये ब्रीड हमें ज़्यादा देखने को मिलती है, ठीक है। तो इस ब्रीड का जो कलर होता है बेटा, ये बेसिकली ब्लैक कोटिंग होती है इसकी बॉडी में, ठीक है, और हल्का सा रेडिश मार्क भी होते हैं इनके नेक पर, कहीं पर वाइट कहीं पर रेडिश मार्क इनके नेक पर देखे जाते हैं, ठीक है। और इनके इनका भी इनको भी मिल्क प्रोडक्शन के लिए यूज़ करते हैं, क्योंकि सेंट्रल की ब्रीड है, हमने पहले ही हमने पहले ही पढ़ा था इनको मिल्क प्रोडक्शन के लिए यूज़ करते हैं। तो बेटा इसको बेरारी के कंपैरिजन में ज़्यादा मिल्क प्रोडक्शन होता है इसका, बेरारी का 0.6% होता है, लेकिन इनका 1.25% पर डे का प्रोडक्शन होता है मिल्क का, जो कि बहुत अच्छा है। तो वहाँ पर 0.6 और यहाँ पर 1.25 है। तो बच्चा आपको ये भी याद रखना है कितना कितना मिल्क प्रोडक्शन कर रहा है और कौन ज़्यादा कर रहा है कौन कम मिल्क प्रोडक्शन कर रहा है, ठीक है। चलिए अब आगे चलते हैं बेटा। तो नेक्स्ट ब्रीड आ जाएगी हमारी नदर्न रीजन की ब्रीड्स। अब देखिए बेटा नदर्न रीजन में कौन कौन सी ब्रीड्स हमें देखने को मिलती हैं, तो आप यहाँ पर देख सकते हो जमुना पारी, बीटल एंड बारबरी, ये इंपॉर्टेंट ब्रीड्स हैं बेटा जो बेसिकली हमारे नदर्न रीजन में देखने को मिलती हैं। तो नदर्न रीजन की ब्रीड, सेंट्रल रीजन की ब्रीड्स हम लोग पढ़ चुके हैं। नदर्न रीजन की ब्रीड्स में देखेंगे बेटा तो नदर्न रीजन की जो ब्रीड्स हैं बेसिकली इनमें जमुना पारी, बारबरी और बीटल, ये ब्रीड्स हमें देखने को मिलती है। अब बेटा सबसे पहले चलते हैं हम, फर्स्ट ब्रीड है हमारी जमुना पारी, बहुत इंपॉर्टेंट ब्रीड है बेटा। इसका नाम जो है रिवर के नाम पे है, ये यूपी की ब्रीड है और रिवर यमुना जो है उसके नाम पे इसका नाम जमुना पारी रखा गया है, ठीक है। ये ब्रीड जो है बेटा इसके पेंडुलस ईयर्स होते हैं, जैसे कि आप इसके कान देख सकते हो पेंडुलम की तरह ऐसे लटकते और झूलते रहते हैं, ठीक है। और इनकी नोज जो होती है रोमन नोज होती है, ऊपर की तरफ इस, इस तरीके से आती है, ऊपर की तरफ होती है, रोमन नोज होती है, ठीक है। दूसरा बेटा इनको मिल्क प्रोडक्शन के लिए यूज करा जाता है, क्योंकि मैंने आपको बताया था कि प्लेन की ब्रीड है तो इनको किसके लिए यूज करेंगे, मिल्क प्रोडक्शन के लिए।
तो बेटा इनका जो मिल्क प्रोडक्शन होता है 2.25 टू 2.7 केजी तक होता है, तो काफ़ी अच्छा इनका मिल्क प्रोडक्शन रहता है। अब चलेंगे बेटा नेक्स्ट ब्रीड बीटल के बारे में पढ़ेंगे। तो बीटल के भी ईयर्स आप देख सकते हो लॉन्ग है, ब्लैक कलर की ब्रीड है, इनकी इनकी बॉडी में जनरली व्हाइट कलर के मार्क्स होते हैं, ठीक है। तो ये बेटा पंजाब वाले रीजन में ये ब्रीड ज़्यादातर देखने को मिलती है, ठीक है। यहाँ पर अगर आप इनका कलर देखोगे बेटा तो रेड टेन कलर भी कई बार देखने को मिलता है, कई बार ब्लैक कलर भी देखने को मिलता है, और इनकी बॉडी में व्हाइट कलर के स्पॉट्स भी देखने को मिलते हैं। अब बच्चा लोग इसको भी बेसिकली, अब आप इस इनका बॉडी देख रहे हो, प्लेन रीजन वालों का बॉडी देख रहे हो, बिल्कुल पतला सा है, बिल्कुल पतला सा है, कोई हेयर्स नहीं है। क्यों? क्योंकि इनमें हेयर्स की रिक्वायरमेंट होती नहीं है भाई, प्लेन रीजन में है, जैसे रीजन में रहेंगी वैसे इनको रहना पड़ेगा, है ना। तो यहाँ पर जो ब्रीड है बेटा बेसिकली इनमें जो मिल्क प्रोडक्शन के लिए इनको यूज़ करते हैं, और इनमें जो मेल्स होते हैं बेटा उनमें बियर्ड भी होती है, दाढ़ी, छोटी सी दाढ़ी भी होती है, ठीक है। चलिए आगे चलते हैं बेटा, नेक्स्ट ब्रीड है आपकी बारबरी। अब बारबरी आप देख सकते हो इसमें व्हाइट कलर के छोटे इसमें बीच बीच में आपके स्पॉट्स भी हैं, ठीक है। इसको प्रोलिफिक ब्रीड भी बोला जाता है बेटा। प्रोलिफिक ब्रीड हम बेसिकली इसको क्यों बोलते हैं, इसलिए बोलते हैं बेटा क्योंकि इसके बहुत सारे किड्स होते हैं। प्रोलिफिक कौन सी होती है, जो एक टाइम पे बहुत सारे बच्चे देती है, ठीक है। तो प्रोलिफिक ब्रीडर होती है बेटा, ठीक है। और ये बेसिकली 12 से 15 महीने में दो बार अपने बेबीज़ कर लेती है, दो बार अपने बेबीज़ को बर्थ दे देती है। अच्छा, इसके ओरिजिन प्लेस की बात करेंगे तो इसका जो ओरिजिन प्लेस है वो भी यूपी है। तो ये ब्रीड भी बेटा हमें यूपी, रोहतक, हरियाणा ऐसी जगह पे ये ब्रीड हमें देखने को मिलती है। आप इसको देख सकते हो बेटा और पहचान सकते हो, बहुत ही अच्छी ब्रीड है, ठीक है। चलिए अब आगे चलते हैं बेटा, अब चलते हैं हम लोग सदर्न रीजन की ब्रीड्स पे। तो भाई सदर्न रीजन यानी कि साउथ की तरफ कौन सी ब्रीड्स हमें देखने को मिलती हैं। तो बच्चा लोग सदर्न रीजन की ब्रीड्स देखोगे तो सबसे पहले आपकी जो सदर्न रीजन में महाराष्ट्र हो गया, गुजरात हो गया, तमिलनाडु हो गया, केरला हो गया, ठीक है। तो इस पूरे रीजन में आंध्र प्रदेश हो गया, ये पूरा जो रीजन है बेटा यहाँ पर जो ब्रीड्स मिलती है इनको आप क्या बोलोगे, सदर्न रीजन ब्रीड्स बोलोगे। और इनमें कौन कौन सी ब्रीड्स आती है बेटा, मालाबारी, सूरती, उस्मानाबादी। कौन सी ब्रीड्स है बेटा, मालाबारी, सूरती और उस्मानाबादी। तो यहाँ पर आप देख सकते हो बेटा एक एक करके सारी ब्रीड्स, ये आपकी मालाबारी है, ये आपकी सूरती है और ये आपकी उस्मानाबादी है। तो एक एक करके देख सकते हो बेटा, ये आपकी ब्रीड्स हैं जिनको आप आइडेंटिफाई कर सकते हो। देखो बच्चा, आइडेंटिफिकेशन फीचर भी आपको पता होना चाहिए क्योंकि आइडेंटिफिकेशन फीचर भी बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, ठीक है। चलिए अब आगे चलते हैं बच्चों, नेक्स्ट आ जाएंगी हमारी, अब आ जाएंगी बेटा हमारी कुछ एग्जॉटिक ब्रीड्स, ठीक है। अब इन एग्जॉटिक ब्रीड्स में आप देख सकते हो बेटा कौन कौन सी ब्रीड्स हैं आपकी। तो इसमें बेसिकली सबसे पहले आती है आपकी टोगनबर्ग, ठीक है, टोगनबर्ग ब्रीड आती है, सेनन आती है, अल्पाइन और नुबियन। कौन कौन सी है बेटा, टोगनबर्ग, अल्पाइन, सेनन और नुबियन। अब देखो बेटा टोगनबर्ग जो ब्रीड है बेसिकली ये लाइटेस्ट बॉडी वेट ब्रीड होती है, लाइटेस्ट यानी कि सबसे हल्की ब्रीड होती है टोगनबर्ग होती है। किसमें? एग्जॉटिक में। इंडिजिनस में बात नहीं कर रही हूँ मैं, ठीक है। इंडिजिनस में सबसे लाइटेस्ट बॉडी वेट वाली गोट कौन सी है, ये आप लोग मुझे कमेंट सेक्शन में बताओगे। मैंने आपको एग्जॉटिक बता दी, आप मुझे इंडिजिनस बताओगे बेटा कि इस इंडिजिनस में सबसे हल्की, सबसे लाइटेस्ट बॉडी वेट वाली गोट कौन सी होती है, ठीक है। तो चलिए, ये बेसिकली टोगनबर्ग होती है एग्जॉटिक में। अल्पाइन की बात करें बेटा तो इसको जर्सी काउ भी बोला जाता है अल्पाइन को, ठीक है। जर्सी काउ यानी कि मिल्क प्रोडक्शन, ठीक है, तो इसको जर्सी काउ के नाम से जाना जाता है। इसके अलावा बेटा नेक्स्ट अगर हम बात करें सेनन की, तो सेनन को मिल्क क्वीन भी बोला जाता है। क्या बोला जाता है बेटा? मिल्क क्वीन भी बोला जाता है। मिल्क क्वीन यानी कि मिल्क प्रोडक्शन अच्छा है। तो बेटा अगर आप टोगनबर्ग और सेनन को देखोगे तो इन दोनों का ही ओरिजिन प्लेस क्या है? स्विट्जरलैंड है। दोनों का ओरिजिन प्लेस कहाँ है बेटा? स्विट्जरलैंड है। सेनन जो है व्हाइट कलर की वाइट कलर की गोट होती है जो मिल्क प्रोडक्शन के लिए यूज़ होती है, ठीक है। और नेक्स्ट ब्रीड होती है बेटा इसमें बेसिकली आपकी नुबियन, ठीक है। तो अब यहाँ पर आप इनके फीचर्स देख सकते हो बेटा, ये आपकी सारी ब्रीड्स हैं, एक एक करके आप इन ब्रीड्स को देख सकते हो, ठीक है। टोगनबर्ग, सेनन, ठीक है, आप एक एक करके यहाँ पर सारी ब्रीड्स देख लीजिए। अल्पाइन, ये देखो टोगनबर्ग है, सेनन है, अल्पाइन है, ठीक है। ये आप सारी ब्रीड्स को एक एक करके देख ली देख लीजिए। और नुबियन है। तो ये आपकी सारी गोट ब्रीड्स हैं जिनको आप यहाँ पर आइडेंटिफाई कर सकते हो बेटा, जिनको आप यहाँ पर देख सकते हो। तो ये आपकी सारी ब्रीड्स हैं। तो ये हम लोगों ने बेटा आज गोट्स की बहुत सारी ब्रीड्स के बारे में पढ़ा। तो आई होप कि आपको ये पूरी इन्फॉर्मेशन अच्छी लगी होगी। तो गोट्स के बारे में आज हमने क्या-क्या सीखा? आज हम लोगों ने ये सीखा कि गोट्स को अलग-अलग बेसिस पे क्या करा जाता है बेटा, अलग-अलग बेसिस पे उनको क्लासिफाई करा जाता है। एक्सॉटिक इंडिजिनस के बेसिस पे तो करा ही जाता है, साथ ही साथ Himalayan region, plain region, central region, northern region, southern region, इस बेसिस पे भी उनको क्लासिफाई करा जाता है। और आपने यहाँ पर अलग-अलग ब्रीड्स को देखा तो बेटा यहाँ से बहुत सारे क्वेश्चंस बनते हैं, बहुत सारे क्वेश्चंस आप कॉम्पिटिटिव एग्जाम में इस पोर्शन से देखोगे। तो बिल्कुल ध्यान से आपको पूरा सेशन देखना है और क्वेश्चंस जो मैंने आपको बताए हैं उन क्वेश्चंस का आंसर देना है। गोट में मैंने क्या क्वेश्चन दिया है, लाइटेस्ट बॉडी वेट वाली गोट आपको मुझे बतानी है। तो बेटा ये आप कमेंट सेक्शन में डाल करके मुझे ज़रूर बताओगे, मैं डेफिनेटली चेक करूंगी कि आपके आंसर क्या है। जैसे लास्ट में बफेलो वाली जो वीडियो थी उसके क्वेश्चंस भी मैंने देखे थे, स्टूडेंट्स ने आंसर्स भी दिए थे, मैंने उनको रिप्लाई भी किया था। तो ऐसे आपको इस वीडियो में भी रिप्लाई करना है। तो चलिए बच्चों आज हम इसको यहीं पर कंप्लीट करते हैं। अब हम मिलेंगे अगले नए टॉपिक के साथ। क्या होगा नया टॉपिक वो तो नई क्लास में ही देखेंगे। तो फटाफट से बच्चों आप लोग कमेंट सेक्शन में ये ज़रूर बताइएगा कि आपको वीडियो कैसा लगा, इन्फॉर्मेटिव लगा, आपके काम आया। चलिए अब नेक्स्ट क्लास में मिलते हैं। Bye bye, thank you and have a nice day.